नमस्कार दोस्तों, मैं ASTROLOGER Vijay kumar अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुंडली में बनने वाले बुधादित्य राजयोग की। कुंडली में बुधादित्य राजयोग कैसे बनता है, इसके क्या नियम होते हैं और इसके फल हमें कैसे मिलते हैं। देखिए, कुंडली में सूर्य और बुध की युति एक साथ हो तो बुधादित्य राजयोग बनता है। मैं आपको बता दूँ, 80% कुंडलियों में बुध और सूर्य एक साथ होते हैं, क्योंकि बुध सूर्य की परिक्रमा करते समय 27 डिग्री से दूर नहीं जा सकता। बुध सूर्य से एक घर आगे या एक घर पीछे ही रहता है। आपने देखा कि मेरी कुंडली में तो सूर्य बुध की युति बनी हुई है, मेरी कुंडली में तो बुधादित्य राजयोग बना हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। उसके लिए हमें पहले ये देखना होता है कि ग्रह योग कारक है या मारक है, सूर्य से अस्त तो नहीं है, ग्रह की डिग्री कम तो नहीं है और ग्रह नीच का तो नहीं है। उसके बाद हमें पता चलता है कि जो कुंडली में बुधादित्य राजयोग बना हुआ है वह हमें राजयोग के फल देगा या नहीं देगा। दोस्तों, कुंडली के माध्यम से जानते हैं कि कुंडली में बुधादित्य राजयोग कैसे बनता है। उससे पहले आपसे निवेदन करूंगा, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें। देखिए, मैं आपको बता दूं, ज्योतिष विज्ञान एक ऐसा ज्ञान है, अगर आपने इसको सीख लिया, आपने इसको जान लिया, तो ये हमारे जीवन को आसान बना देता है। क्योंकि अगर आपको ज्योतिष का ज्ञान हो गया तो आपको ये पता चल जाएगा कि मेरी कौन सी लगन की कुंडली है, मेरी कुंडली में कौन सा ग्रह योग कारक है, कौन सा ग्रह मारक है, मेरी कुंडली में कोई राजयोग बना हुआ है या नहीं बना हुआ, मेरी कुंडली में शनि की साढ़े साती चल रही है या नहीं चल रही, या किसी खराब ग्रह की दशा तो नहीं चल रही। अगर खराब ग्रह की दशा चल रही है तो आप उसके उपाय करके आने वाली समस्याओं, दिक्कतों से बच सकते हैं। दोस्तों, ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला में ये मेरी थर्टी फर्स्ट वीडियो है। अगर आप नए व्यूअर हैं, फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, तो आप मेरी फर्स्ट वीडियो से देखना शुरू कीजिए, तो आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी जो यहाँ पर मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए, यहाँ पर मैंने ये कुंडली चार्ट बनाया हुआ है। ये हमारे बारह घर हैं, first house, second house, third house, fourth house, fifth house, sixth house, seventh house, eighth house, ninth house, tenth house, eleventh house, twelfth house. ये हमारे बारह घर हैं। ये घर अपनी जगह पर फिक्स रहते हैं, ये कभी चेंज नहीं होते। ये फर्स्ट हाउस है फर्स्ट रहेगा, ये सेकंड हाउस है तो सेकंड रहेगा, लेकिन इनमें बैठने वाली राशियां बदलती रहती हैं। देखिए, अब ये हमारा फर्स्ट हाउस है, पहला घर है, जहां पर भी बीच वाले खाने में ये लगन लिखा होता है, ये हमारा फर्स्ट हाउस होता है, पहला घर होता है। अब इस पहले घर में क्या लिखा हुआ है? तीन नंबर लिखा हुआ है और तीन नंबर की राशि होती है हमारी मिथुन राशि। तो ये जो लगन कुंडली हुई, ये हमारी मिथुन लगन की लगन कुंडली हुई। एग्जाम्पल के लिए मैंने मिथुन लगन की लगन कुंडली ली है। देखिए, अगर कुंडली में सूर्य बुध की युति है और बुधादित्य राजयोग बना हुआ है तो हमें उसके फल मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, उसके लिए कुछ नियम होते हैं। नंबर एक, गिरह योग कारक होना चाहिए। नंबर दो, सूर्य से अस्त ना हो। नंबर तीन, डिग्री अच्छी होनी चाहिए। और नंबर चार, नीच का ना हो। देखिए, लगन में सूर्य और बुध की युति, बुध देव अपनी स्वराशि में बैठे हुए तीन नंबर की राशि में, और यहाँ पर बुध लग्नेश भी हैं और सूर्य बुध मिथुन लगन की कुंडली में योग कारक ग्रह होते हैं, तो यहाँ पर ये बुधादित्य राजयोग बनेगा। नंबर दो, सूर्य और बुध की युति दूसरे घर में, दूसरा घर हमारा धन भाव होता है, कुटुंब भाव होता है, अच्छा घर होता है, इसमें भी और सूर्य और बुध की युति यहाँ पर भी बुधादित्य राजयोग बनेगा। नंबर तीन, ये हमारा थर्ड हाउस है, तीसरा घर है। तीसरा घर देखिए कुंडली में अच्छा घर नहीं माना जाता, ये कड़ी मेहनत का घर होता है, कठिन परिश्रम का घर होता है और साथ के साथ सास और पराक्रम का घर होता है। लेकिन सूर्यदेव यहाँ पर अपनी स्वराशि में बैठे हुए हैं, यानी कि सिंह राशि में, और दोनों ग्रह योग कारक भी हैं। देखिए यहाँ पर राजयोग की प्राप्ति तो होगी, राजयोग के फल तो मिलेंगे, लेकिन कठिन परिश्रम के बाद, थोड़ी दिक्कतों के बाद प्राप्त होंगे, लेकिन प्राप्त जरूर होंगे। तो यहाँ पर भी बुधादित्य राजयोग बनेगा। चौथा हाउस, चौथा हाउस हमारा केंद्र का घर होता है। केंद्र के घर में चौथे हाउस में सूर्य और बुध की युति, यहाँ पर बुधादित्य राजयोग बनेगा और बुधदेव छह नंबर की राशि में उच्च के भी होते हैं। तो इस घर में बनने वाला बुधादित्य राजयोग बहुत अच्छे फल देता है, क्योंकि ये हमारा केंद्र का घर है, सुख साधन का घर है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में सुख साधन हमेशा बने रहते हैं, प्रॉपर्टी वाहन की कोई कमी नहीं रहती। ऐसे व्यक्ति जीवन के हर क्षेत्र में ऊंचाइयों को छूता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में धन सुख समृद्धि हमेशा बने रहते हैं और ऐसे व्यक्ति का जीवन राजा के समान होता है। पांचवा घर, पांचवें घर में सूर्य और बुध की युति, ये हमारा त्रिकोण का घर है, लेकिन यहाँ पर बुधादित्य राजयोग नहीं बनेगा क्योंकि सूर्यदेव सात नंबर की राशि में नीच के हो जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में बुधादित्य राजयोग नहीं बनेगा। लेकिन अगर यहाँ पर सूर्य का नीच भंग हो जाता है तो उस कंडीशन में बुधादित्य राजयोग बनेगा। अब सात नंबर की राशि में सूर्यदेव नीच के हो जाते हैं और सात नंबर की राशि में जो ग्रह उच्च का हो जाता है वो यहाँ पर बैठा हो तो यहाँ पर सूर्यदेव का नीच भंग हो जाएगा, उस कंडीशन में यहाँ पर बुधादित्य राजयोग बनेगा। अब सात नंबर की राशि में सूर्यदेव नीच के हुए और सात नंबर की राशि में शनिदेव उच्च के हो जाते हैं। तो यहाँ पर सूर्यदेव का नीच भंग हो गया, उस कंडीशन में बुधादित्य राजयोग बनेगा। या सात नंबर की राशि का मालिक इस घर में बैठा हो, अपने घर में बैठा हो, तो सूर्यदेव का नीच भंग हो जाएगा, उस कंडीशन में बुधादित्य राजयोग बनेगा। अब सात नंबर की राशि होती है हमारी तुला राशि, और तुला राशि के स्वामी होते हैं शुक्रदेव। अब मान लीजिए शुक्रदेव यहीं पर बैठे हों, तो यहाँ पर सूर्य का नीच भंग हो जाएगा, उस कंडीशन में बुधादित्य राजयोग बनेगा। देखिए, उच्च और नीच के ग्रह कुंडली में कैसे देखें, योग कारक और मारक ग्रह कुंडली में कैसे देखें, ग्रह की डिग्री कुंडली में कैसे देखनी चाहिए, और सूर्य से अस्त ग्रह कैसे होते हैं, इसके बारे में मैं वीडियो बना चुका हूं। आप मेरी पिछली वीडियो जा करके देख सकते हैं। छठा घर, छठे घर में सूर्य और बुध की युति, यहाँ पर बुधादित्य राजयोग नहीं बनेगा, क्योंकि छठा घर हमारा रोग, चोट, ऋण, शत्रु का घर होता है, अच्छा घर नहीं होता। यहाँ पर बुधादित्य राजयोग नहीं बनेगा। सातवां घर, सातवें घर में सूर्य और बुध की युति, ये हमारा केंद्र का घर है, यहाँ पर बुधादित्य राजयोग बनेगा। आठवां घर, आठवां घर भी हमारा अच्छा घर नहीं होता, ये हमारा मृत्यु तुल्य कष्ट का घर होता है, लंबी बीमारियों का घर होता है, यहाँ पर भी बुधादित्य राजयोग नहीं बनेगा। नौवां घर, नौवां घर हमारा भाग्य का घर होता है और त्रिकोण का भी घर होता है, यहाँ पर सूर्य और बुध की युति, यहाँ पर बुधादित्य राजयोग बनेगा। दसवां घर, दसवें घर में सूर्य और बुध की युति, दसवां घर हमारा केंद्र का घर होता है, लेकिन यहाँ पर बुधादित्य राजयोग नहीं बनेगा, क्योंकि बारह नंबर की राशि में बुधदेव नीच के हो जाते हैं, तो इस कंडीशन में बुधादित्य राजयोग नहीं बनेगा। अगर बुधदेव का नीच भंग हो जाता है तो उस स्थिति में बुधादित्य राजयोग बनेगा। अब बारह नंबर की राशि में बुधदेव नीच के हो जाते हैं और बारह नंबर की राशि में जो ग्रह उच्च का होता है वो ग्रह यहीं पर बैठा हो, बुधदेव के साथ बैठा हो, तो उस स्थिति में बुधदेव का नीच भंग हो जाएगा और बुधादित्य राजयोग बनेगा। अब बारह नंबर की राशि में शुक्रदेव उच्च के होते हैं और शुक्रदेव यहीं पर बैठे हैं, तो उस स्थिति में बुधादित्य राजयोग बनेगा। या घर का मालिक अपने घर में बैठा हो, यहीं पर बैठा हो, तो उस स्थिति में भी बुधदेव का नीच भंग हो जाएगा, उस स्थिति में भी बुधादित्य राजयोग बनेगा। अब बारह नंबर की राशि हमारी होती है मीन राशि, और मीन राशि के स्वामी होते हैं गुरुदेव। अब मान लीजिए गुरुदेव यहीं पर बैठे हुए हैं, तो उस स्थिति में बुधदेव का नीच भंग हो जाएगा, तो उस स्थिति में बुधादित्य राजयोग बनेगा। या घर का मालिक अपने घर को देख रहा हो, तो उस स्थिति में भी बुधादित्य राजयोग बनेगा, क्योंकि बुधदेव का नीच भंग हो जाएगा। अब मान लीजिए गुरुदेव यहीं पर बैठे हुए हैं और गुरुदेव सातवीं दृष्टि से अपने घर को देख रहे हैं, तो उस स्थिति में बुधादित्य राजयोग बनेगा, क्योंकि यहाँ पर बुधदेव का नीच भंग हो गया। ग्यारहवा घर, ग्यारहवें घर में सूर्य और बुध की युति। ग्यारहवा घर हमारा लाभ का घर होता है, इच्छा पूर्ति का घर होता है, वैसे ही छोटी मोटी बीमारियों का घर भी होता है, इतना बुरा घर नहीं होता। यहाँ पर सूर्य और बुध की युति, यहाँ पर बुधादित्य राजयोग बनेगा।
बारहवां घर, बारहवां घर हमारा अच्छा घर नहीं होता, बुरा घर होता है, जेल यात्रा का घर होता है, व्यय का घर होता है। यहाँ पर सूर्य और बुध की युति, यहाँ पर बुधादित्य राजयोग नहीं बने। दोस्तों, ये तो हमने जान लिया कि गिरह नीच का ना हो और योग कारक होना चाहिए। नंबर दो, सूर्य से अस्त ना हो। अब यहाँ पर सूर्य और बुध की युति बनी हुई है। अब मान लीजिए सूर्यदेव यहाँ पर पंद्रह डिग्री पर बैठे हुए हैं और बुधदेव यहाँ पर दस डिग्री पर बैठे हुए हैं, तो यहाँ पर यह राजयोग फलित नहीं होगा, क्योंकि बुधदेव सूर्यदेव से अस्त हो गए। बुधदेव के अंदर इतनी पावर ही नहीं बची कि वो अपने अच्छे फल दे सके। देखिए, जब बुधदेव सूर्यदेव के चौदह डिग्री नजदीक आ जाते हैं तो अस्त हो जाते हैं। अब यहाँ पर सूर्यदेव पंद्रह डिग्री पर बैठे हुए हैं और बुधदेव दस डिग्री पर बैठे हुए हैं, दोनों के बीच का डिफरेंस पाँच डिग्री। तो ऐसी स्थिति में बुधदेव सूर्यदेव से अस्त हो गए, वो अपने अच्छे फल नहीं दे पाएंगे। ऐसी स्थिति में बुधादित्य राजयोग नहीं बनेगा। नंबर तीन, डिग्री अच्छी होनी चाहिए। अब मान लीजिए यहाँ पर सूर्यदेव की डिग्री है जीरो डिग्री, एक डिग्री, दो डिग्री और बुधदेव की डिग्री है अट्ठाईस डिग्री, उनतीस डिग्री और तीस डिग्री। तो यहाँ पर राजयोग फलित नहीं होगा, क्योंकि दोनों के अंदर इतनी पावर ही नहीं है कि राजयोग फलित हो सके, क्योंकि सूर्यदेव बाल अवस्था में बैठे हुए हैं और बुधदेव मृत अवस्था में बैठे हुए हैं। तो ऐसी स्थिति में राजयोग फलित नहीं होगा, बुधादित्य राजयोग नहीं बनेगा। नंबर पाँच, राजयोग के फल कब मिलते हैं? देखिए, किसी भी राजयोग के फल उसकी दशा और अंतर्दशा में मिलते हैं। जब भी जिस ग्रह ने राजयोग बनाया होता है, जब उन ग्रहों की महादशा या अंतर्दशा आती है तो हमें राजयोग के फलों की प्राप्ति होती है। नंबर छह, उपाय। कि उपाय क्या करें? अब मान लीजिए यहाँ पर सूर्य और बुध की डिग्री कम है, ऐसी स्थिति में या सूर्य ने बुधदेव को अस्त कर दिया, तो हम ऐसी स्थिति में क्या करें कि जिससे इनकी पावर इंक्रीज हो, पावर बढ़े और हमें राजयोग के फलों की प्राप्ति हो सके। देखिए, अगर किसी योग कारक ग्रह की डिग्री कम है या योग कारक ग्रह अस्त हो गया है तो हम उसकी स्टोन पहन करके पावर को बढ़ा सकते हैं। लेकिन ये ध्यान रहे कि कभी भी मारक ग्रह का स्टोन ना पहने। और दूसरी स्थिति, हम इनके बीज मंत्र भी कर सकते हैं और बीज मंत्र हम दोनों ग्रह के कर सकते हैं, चाहे वो ग्रह मारक हो चाहे योग कारक हो, क्योंकि बीज मंत्र एक ऐसा उपाय है कि जो ग्रह को बैलेंस करने का काम करता है। लेकिन स्टोन हम केवल उसी स्थिति में पहनते हैं जब ग्रह योग कारक हो और सूर्य से अस्त हो गया हो या ग्रह की डिग्री कम हो, तो उस स्थिति में हम स्टोन पहन करके उसकी पावर को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, ये कुछ जानकारी थी।
बुधादित्य राजयोग के बारे में कि बुधादित्य राजयोग कुंडली में कैसे बनता है और इसके क्या-क्या नियम होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, जो मैंने यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश की है, बताने की कोशिश की है, अगर ये सारी चीज़ें आपको अच्छी लगी हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें, क्योंकि मेरी अगली वीडियो अपलोड होते ही आपके पास मैसेज आ जाएगा। तब तक के लिए थैंक यू.